नमस्कार, Exclusive Samachar में आपका स्वागत है। आई नजर आ लेते हैं आज की विशेष खबर पर। खोज के 11 साल बाद Nasa के वैज्ञानिकों को मिले अहम सबूत, चन्द्रयान वन। जी हां, चांद पर मिला पानी और 11 साल बाद चन्द्रयान वन की खोज के Nasa के वैज्ञानिकों को अहम सबूत हाथ लगे हैं। जैसा कि आपको बता दें, अमेरिका के वैज्ञानिकों को चांद पर मॉलिक्यूलर वाटर होने के सबूत मिले हैं। खबरों की माने तो 2009 में मिशन चन्द्रयान वन में भी चांद पर पानी होने का दावा किया गया था। अब Nasa के वैज्ञानिकों ने Goddard space flight centre Hawaii और कोलोराडो के रिसर्च संस्थानों के साथ मिलकर चांद पर H2O होने के सबूत जुटाए हैं। वैज्ञानिकों का मानना है कि चांद के लूनर क्षेत्र में चालीस हजार स्क्वायर किलोमीटर पानी हो सकता है। साथ ही क्षेत्र का तापमान माइनस एक सौ चौरासी डिग्री सेल्सियस है। इसके साथ ही चांद पर मिले पानी से चांद पर जाने के लिए लागत में खास कमी आ सकती है। अगर धरती से एक लीटर पानी चांद पर ले जाया गया तो उसकी कीमत लगभग पचास हजार डॉलर तक हो सकती है। गोडार्ड की साइंटिस्ट केसी हनीबॉल और उनकी एक टीम ने इंफ्रारेड कैमरे की मदद से सबूत ढूंढ निकाले हैं, जिससे यह तय हो चुका है कि चांद पर पानी है। Exclusive Samachar में आज इतना ही। ऐसी और खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।